हेलो स्टूडेंट्स, हिंदी में हमने ट्वेंटी चैप्टर का एक्सप्लेनेशन कल के वीडियो में किया। आज जो बाकी जो है एक्सप्लेनेशन आज हम करेंगे। आ, पहले ये बता दूं कि मेरी जो बुक है उसमें प्रिंट थोड़ी लाइट है, तो आज शायद इसमें आपको आ, देखने में अगर प्रॉब्लम हो तो आप अपनी टेक्स्ट बुक ओपन करके रखना ताकि एक्सप्लेनेशन के टाइम आपको प्रॉब्लम ना हो। हमने कल पढ़ा कि पंडित शादीराम ने अपने मित्र से सदानंद से पैसे लिए थे पाँच सौ रुपये, जो उसको वापस नहीं पहुंचा सके थे। उसके लिए उनको क्या क्या प्रॉब्लम हुआ, हाँ, अगर वो पैसे इकट्ठे करते थे तो वो कैसे खर्च हो जाते थे, वो हमने पढ़ा था। अब कहानी आगे पढ़ेंगे। हमने लास्ट में ऐसा पढ़ा कि वो एल्बम मतलब पुरानी पत्रिकाएं थी, पत्रिकाओं में रंग बिरंगी चित्र थे, तो उसके बारे में सदानंद जी पंडित पंडित जी को पूछ रहे थे। सदानंद कुछ देर तक उलट पलट कर देखते रहे। सहसा उनके मन में एक विचार उठा। वे बोले, ये चित्रकला ये बढ़िया नमूने है, अगर किसी शौकीन को पसंद आ जाए तो आप हजार दो हजार रुपये बड़ी आसानी से कमा सकते हैं। जो पुरानी पत्रिकाएं पड़ी थी उसमें रंग बिरंगी चित्र थे। तो सदानंद जी ने पंडित शादीराम को कहा कि ये तो बहुत ही अच्छे चित्र है, अगर किसी शौकीन के हाथ ये लग जाए तो आपको इसके हजार दो हजार रुपये मिल सकते हैं। पंडित शादीराम ने ठंडी सांस भरकर कहा, ऐसे भाग्य होते तो यो धक्के न खाता पीता। हाँ, ठंडी सांस भरकर मतलब कैसे आ, मतलब निराश होके ऐसा बोला कि अगर ऐसी मेरी किस्मत होती तो ये धक्के नहीं खाता। लाला सदानंद बोले, एक काम करे। लाला सदानंद ने कहा कि चलो एक काम करते हैं। क्या? आज बैठकर जितनी अच्छी अच्छी तस्वीरें हैं सबको अलग छांट ले, बहुत अच्छा। जब यह कर चुके तो मुझे कहलवा दे, आप क्या करेंगे? मैं एक एल्बम बनाऊंगा और आपकी तरफ से विज्ञापन दे दूंगा। हो सकता है यह विज्ञापन किसी शौकीन के हाथ पड़ जाए और आप दो चार पैसे कमा ले। तस्वीरें तो बहुत बढ़िया है। सदानंद जी ने आइडिया दिया कि एक काम करें, ये पिक्चर इकट्ठा कर लेते हैं। फिर पंडित शादीराम उसको पूछते हैं कि उसका आप क्या करोगे? तो कहा कि इसका मैं पूरा एल्बम बनाऊंगा और शायद किसी को ये पसंद आ जाए तो आपकी इनकम हो जाए ऐसे।
विज्ञापन यानी कि एडवर्टाइज, कि मैं न्यूज़पेपर में ऐसे एडवर्टाइज दे दूँगा कि ऐसा एल्बम हमें बेचना है और कोई शौकीन आ जाए और एल्बम खरीद ले। पंडित शादीराम को ये आशा न थी कि कोयल की, कोयले की खान में हीरा मिल जाए। कोयला यानी कि वो काला, जिसको हम गुजराती में कोलसा बोलते हैं, उसमें से हीरा निकालना बहुत मुश्किल होता है। तो ऐसा लग रहा था पंडित शादीराम को कि ये कोयले की खान में हीरा कहाँ से निकलेगा। घोर निराशा ने आशा के सभी द्वार बंद कर दिए थे। वे उन हतभाग्य लोगों में से थे जो संसार में असफल और केवल असफल रहने के लिए पैदा होते थे। वो निराशा में डूबे थे हम्म, और हमेशा वो असफल ही होते थे। संसार में ऐसे कई लोग होते हैं जिसको कभी सफलता प्राप्त नहीं होती। उनको पक्का विश्वास था कि यह प्रयत्न भी सफल न होगा, परंतु लाला सदानंद के कहने से दिन भर बैठकर तस्वीरें छांटते रहे। न उनके मन लगन थी, न उनके हृदय में घाव चाव था, न उनके सीने में उमंग तथा किंतु लाला सदानंद की बात को टाल न सके। लाला सदानंद के कहने पर उन्होंने तस्वीरें अलग करना शुरू किया, लेकिन उनके मन में उमंग न थी, उत्साह नहीं था। लेकिन सदानंद जी ने बोला था, इसलिए उन्होंने शुरू किया काम। शाम को देखा 200 बढ़िया चित्र जमा हो गए हैं। उस समय वे उन्हें देखकर स्वयं उछल पड़े। उनके मुख पर आनंद की आभा नाचने लगी। वे उन चित्रों की ओर इस तरह देखने मानो उसमें उनमें से हर एक दस दस के नोट हो। बच्चों को उधर देखने तक न देते थे। वे सफलता के विचार से ही प्रसन्न हो रहे थे। यद्यपि आशा कोसों दूर थी, लाला सदानंद की दी हुई आशा उनके मस्तिष्क में निश्चय का रूप धारण कर चुकी थी और वे खुशी से झूमने लगे। शाम तक उन्होंने 200 पिक्चर जमा कर लिए थे और पिक्चर भी बहुत बढ़िया थे। तो वो पिक्चर देखकर उनके मन में भी एक आशा जगी कि शायद इस बार कुछ काम हो जाएगा, हम्म? और उसकी अपेक्षा बढ़ने लगी और उनके दिमाग में एक निश्चय हो गया था कि शायद इस बार कुछ अच्छा हो जाएगा और वो उसका मन खुशी से झूम रहा था। हम्म? उनको ऐसा लग रहा था कि जो एक एक पिक्चर है वो एक एक पिक्चर शायद दस दस रुपए में बिक जाएगा और दो सौ है। तो ऐसे उनके मन में एक आशा की किरण ने जन्म ले लिया था कि शायद इस बार हमेशा जो निराश होते थे, हमेशा वो पैसे इकट्ठे करते थे, खर्च हो जाते थे, किसी भी कारणवश वो पैसा नहीं दे सकते थे, लेकिन इस बार जब ये चित्र देखे तो उनका मन भी प्रफुल्लित हो गया और उनके मन में भी एक नई आशा ने जन्म ले लिया कि शायद इस बार कुछ ऐसा हो जाएगा ताकि मैं मेरे पास पैसे आ जाए और मैं मेरा कर्जा चुका सकूँ। और उसके मन में खुशी से वो झूमने लगे ऐसे।
लाला सदानंद ने चित्रों को एल्बम में लगवाया और समाचार पत्रों में विज्ञापन दे दिया। अब पंडित शादीराम हर समय डाकिए की प्रतीक्षा करते रहते थे। वे रोज सोचते थे कि आज कोई चिट्ठी आएगी। दिन बीत जाता, कोई चिट्ठी न आती थी। फिर वो पंडित शादीराम जी ने सारे चित्र सदानंद जी को पहुँचा दिए और सदानंद ने उनका एक एल्बम बनाया और न्यूज़पेपर में एक एडवर्टाइज दे दी कि ये हमें एल्बम बेचना है। तो पंडित शादीराम रोज डाकिए की प्रतीक्षा करते थे कि आज कोई ना कोई चिट्ठी आएगी और एल्बम बिक जाएगा, लेकिन वो आशा उसकी सफल नहीं होती थी। रात को आशा सड़क की धूल की तरह बैठ जाती थी, मगर दूसरे दिन लाला सदानंद की बातों से टूटी हुई आशा फिर जुड़ जाती थी। रात को वो निराश हो जाते थे कि आज आज भी कोई डाकिया नहीं आया या तो किसी ने भी एल्बम नहीं मंगवाया। लेकिन सुबह होते ही वो आशा नई किरणें जगाती थी कि नहीं नहीं, आज वापस से कोई कुछ तो अच्छा होगा ऐसे। आशा फिर अपना चमकता हुआ मुँह दिखाकर उन्हें दरवाजे पर ला खड़ा कर देती थी। डाक का समय होता तो वे बाजार चल पड़ते और वहाँ से डाक खाने पहुँच जाते। इसी तरह एक महीना बीत गया, कोई पत्र न आया। पंडित शादीराम बिल्कुल निराश हो गए, मगर फिर भी कभी कभी सफलता का विचार आ जाता था, जैसे अंधेरे में जुगनू चमक जाता है। हुँ? पूरा महीना ऐसे बीत गया। जब डाक का समय होता था तो वो जानबूझकर बाजार चले जाते थे ताकि डाक खाने में से पूछ कर पूछ कर वो देख ले। ऐसे मीना महीना बीत गया और कोई भी डाक नहीं आई। वो निराशा हो निराश हो गए, लेकिन फिर भी उनके अंधेरे से मन में एक चमक हो उठती थी ऐसे। जुगनू की वह यह चमक निराश हृदय के लिए कैसे जीवनदायिनी, कैसे हृदयहारिणी होती है। इसके सहारे भूले हुए मुसाफिर मंजिल पर पहुँचने का प्रयत्न करते हैं और कुछ देर के लिए अपना दुख भूल जाते हैं। इस झूठी आशा के अंदर सच्चा प्रकाश नहीं होता। ये दूर से संगीत के समान मनोहर जरूर होती है। इस वर्षा की कमी दूर न हो, परंतु इसे काली घटा का जादू कौन छीन सकता है। पंडित शादीराम ने आशा न छोड़ी, या वो यूँ कहिए कि आशा ने पंडित शादीराम को न छोड़ा और दिन गुजरते गए। मतलब निराश मन में एक कहीं से भी आशा की किरण हो तो वो उजाला देती है। तो ऐसे ही पंडित शादीराम के मन की पर मनस मन की स्थिति थी, हाँ, कि उनको ऐसा लगता था कि नहीं कुछ तो अच्छा होगा, कहीं से तो कोई आएगा और ये एल्बम लेगा ऐसे। तो ऐसा लग रहा था कि उस आशा ने पंडित पंडित शादीराम को न छोड़ा और दिन गुजरते गए।
आखिर एक दिन शादीराम के भाग्य जागे। कलकत्ते के एक मारवाड़ी सेठ ने पत्र लिखा कि एल्बम भेज दो, अगर पसंद आ गया तो खरीद लिया जाएगा। मूल्य की चिंता नहीं, चीज अच्छी होनी चाहिए। यह पत्र उस करवट के समान था जो सोया हुआ आदमी जागने से पहले बदलता है और उसके बाद उठ बैठता है। यह किसी आदमी की करवट न थी, यह भाग्य की करवट थी। पंडित शादीराम दौड़े हुए सदानंद के पास पहुंचे और उन्हें यह पत्र दिखाकर बोले, आखिर आज एक पत्र आ गया, भेज दूं एल्बम? हम्म, बहुत समय बीत गया। उसके बाद अचानक एक मारवाड़ी सेठ का पत्र मिलता है और उन्होंने ऐसे पत्र में लिखा था कि एल्बम भेज दो, अगर पसंद आया तो हम खरीद लेंगे, खर्चे की चिंता मत करो। हाँ, जैसे हम करवट बदलते हैं वैसे ही जैसे पंडित शादीराम की किस्मत ने करवट बदल दियो। हम्म, एक आशा ने नई किरण जगा दी थी। फिर वो खुश होकर अपने मित्र सदानंद के वहाँ पे जाते हैं और उनको कहते हैं कि आखिर आज एक पत्र आया है तो मैं क्या करूं, एल्बम भेज दूं कि क्या करूं। ऐसे छः महीने बीत गए, इस बात को फिर छः महीने हो गए। हाँ, लाला सदानंद बीमार थे। पंडित शादीराम उनके लिए दिन रात माला फेरा करते थे। वे न वैद्य थे, न डॉक्टर और न हकीम। फिर क्या हुआ, इस ये सब हो गया, एल्बम बिक गया। हम्म, फिर पंडित शादीराम को अच्छे पैसे भी मिल गए और वो अपने उन्होंने अपने जो पैसे थे, हम्म, जो उधार लिए थे अपने यजमान सदानंद से, तो उनको उन्होंने वो पैसे भी वापस लौटा दिए। हम्म, फिर क्या हुआ, छः महीने बीत जाते हैं, लाला सदानंद अचानक बीमार हो जाते हैं। पंडित शादीराम उनके लिए दिन रात माला फेरा करते थे। हाँ, मतलब जाप करते थे कि साद पर लाला सदानंद अच्छे हो जाए। पंडित का काम यही होता है ऐसे। वे न वैद्य थे, न डॉक्टर और न हकीम थे। मतलब डॉक्टर, वैद्य और हकीम भी नहीं थे जो कुछ दवा कर सके अपने यजमान को बचाने के लिए। वो तो माला ही फेरते रहते थे। उनकी औषधि माला फेरना ही थी और वो काम वे अपनी आत्मा की पूरी शक्ति अपने पूरे मन से कर रहे थे। हुँ? हाँ, हम देखते हैं कि चाहे कितनी भी दवा करे, कुछ भी करे, लेकिन अगर भगवान का आशीर्वाद होता है तो चाहे कैसा भी सीरियस केस क्यों न हो, वो अच्छा हो जाता है। ये सिर्फ पिक्चर में नहीं होता है, हमारी लाइफ में भी ऐसे बहुत समय हो जाता है। कभी हम बहुत टेंशन में रहते हैं ना, तो सच्चे मन से अगर भगवान को याद करें तो उनका फल हमें ज़रूर मिलता है। भगवान हमारी प्रार्थना ज़रूर सुनते हैं। तो यहाँ पे पंडित जी और कुछ तो नहीं कर सकते थे, लेकिन वो माला के रूप में भगवान को प्रेयर कर रहे थे कि उनके यजमान लाला सदानंद जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए।
उन्हें औषधि की अपेक्षा से आशीर्वाद और प्रार्थना पर अधिक भरोसा भरोसा था। हाँ, उनको दवाई पर तो था ही विश्वास कि नहीं दवाई करेंगे तो अच्छे, लेकिन उससे भी ज़्यादा विश्वास उनकी खुद की प्रार्थना पे था। सोचते थे दवा से दुआ अच्छी है, वो हमेशा ऐसा ही सोचते थे, दवा से दुआ अच्छी है, मतलब दवा से ज़्यादा दुआ काम करती है। अगर भगवान की इच्छा होगी तो सदानंद जल्दी से जल्दी अच्छे हो जाएंगे। एक दिन लाला सदानंद चारपाई पर लेटे थे। उनके पास उनकी बूढ़ी माँ उनके दुर्बल और पीले मुंह को देखकर अपनी आंखों से आंसू अंदर ही अंदर पी रही थी। थोड़ी दूरी पर एक कोने में उनकी नवोढ़ा स्त्री घूंघट निकाले खड़ी थी और देख रही थी कि कोई काम ऐसा तो नहीं जो रह गया हो। पास पड़ी चौकी पर पंडित शादीराम बैठे रोगी को भगवत गीता सुना रही थी। हाँ, ये वहाँ का दृश्य था उनके घर का कि लाला सदानंद ऐसे चारपाई पर लेटे थे, उनकी हालत बहुत ही गंभीर थी। उनकी बूढ़ी माँ थी, वो उनके ऐसे दुर्बल और पीले मुंह को देखकर अंदर ही अंदर रो रही थी। थोड़ी दूर कोने में उनकी पत्नी थी जो घूंघट निकाले खड़ी थी और देख रही थी कि कोई ऐसा काम नहीं है जो रह गया हो। फिर पास पड़ी चौकी पर पंडित शादीराम बैठे थे और उनको भगवत गीता सुना रहे थे। किसको? सदानंद को। एकाएक सा लाला सदानंद बेसुध हो गए। पंडित जी ने गीता छोड़ दी और उनके सिरहाने बैठ गए। अचानक क्या हुआ कि सदानंद बेहोश हो जाते हैं। पंडित शादीराम गीता पढ़ रहे थे, वो बीच में से छोड़कर जल्दी जल्दी उनके सिरहाने मतलब सिर के पास बैठ गए। स्त्री गर्म दूध लाने के लिए अंदर दौड़ी और माँ घबराकर बेटे के आवाज़ देने लगी। इस समय पंडित जी को लगा कि रोगी के सिरहाने के नीचे कुछ चुभती हुई चीज रखी है। उन्होंने नीचे हाथ डालकर देखा तो उनके आश्चर्य की सीमा न रही। वह सख्त चीज वही एल्बम था जिसे किसी सेठ ने नहीं बल्कि स्वयं लाला सदानंद ने खरीदा था। क्या हुआ? हम्म एक बार फिर क्या होता है कि उसकी पत्नी जल्दी जल्दी दूध लेने जाती है और माँ अपने बेटे को आवाज़ लगाती है कि उठो सदानंद उठो। पंडित जी जल्दी से सदानंद के पास आते हैं तो उनको लगा कि उसके सिर के नीचे, तकिए के नीचे कुछ चुभ रहा हो ऐसा लगा। तो उन्होंने तकिए के नीचे हाथ डालकर वो चीज़ निकालनी चाहिए और जैसे ही उन्होंने निकाला तो वो एल्बम था जो किसी मारवाड़ी सेठ ने नहीं बल्कि खुद सदानंद ने खरीदा था। देखो स्टूडेंट्स, ये क्या यहाँ पे क्या हमें सीख मिली कि सदानंद अपने पंडित जी को, जिसको अपना मित्र मानते थे, वो उनके पंडित थे, हाँ, तो उनको उनकी परिस्थिति पता थी कि वो कभी किसी से पैसे लेंगे नहीं, हुँ? और ईमानदार थे तो और पैसे उनके पास आएँगे नहीं। अगर वो पैसे लेने से सदानंद जी मना करेंगे तो भी पंडित जो मानेंगे नहीं। तो सदानंद ने ये आइडिया लगाया था कि ऐसे एल्बम बिक जाए, तो वो किसी मारवाड़ी सेठ ने नहीं बल्कि खुद सदानंद ने वो खरीदा एल्बम और वो पैसे उनको सदानंद ने ही भेजे और उसी पैसों से पंडित जी ने अपना उधार चुकाया। हुँ? मतलब पंडित जी को इस बात की भनक तक नहीं लगी कि ये सब उनके यजमान सदानंद ने किया था। पंडित शादीराम इस, इस विचार से बहुत प्रसन्न थे कि उन्होंने सदानंद का ऋण उतार दिया, मगर यह जानकर उनके हृदय को चोट सी लगी कि ऋण उतरा नहीं अपितु पहले से दुगुना हो गया। हुँ? अब तक तो उनको ऐसा लगा था कि किसी मारवाड़ी सेठ ने एल्बम खरीदा, पैसा मिला और उन्होंने सदानंद जी का ऋण चुका दिया, लेकिन ये गलत साबित हो गया क्योंकि उन्हें ऐसा लगा कि ये ऋण उतरा नहीं, लेकिन अब तो डबल ऋण हो गया। ऐसे उन्होंने बेसुध यजमान के पास बैठे बैठे एक ठंडी सांस भरी और सोचने लगे, यह ऋण मेरे सिर से क्या कभी उतरेगा कि नहीं उतरेगा। ऐसे हुँ? वो अपने यजमान के पास बैठकर निराश होकर बोलने लगे, ऐसे सोचने लगे कि ये तो और ऋण मेरे पे चढ़ गया, अभी ये कभी उतरेगा कि नहीं। कुछ देर लाला सदानंद को होश आया। उन्होंने पंडित जी से एल्बम छीन लिया और धीरे से कहा, यह एल्बम मैंने सेठ साहब से मंगवा लिया है। अभी भी सदानंद ऐसी भी परिस्थिति में पंडित जी की मदद करना ही चाहते थे। उनका जो स्वाभिमान था उन पर चोट न पहुंचे, इसलिए उन्होंने झूठ बोला कि ये एल्बम मैंने सेठ से मंगवा लिया था। पंडित जी जानते थे कि यजमान झूठ बोल रहे हैं, परंतु वे उन्हें पहले से भी अधिक सज्जन, अधिक उपकारी और ऊंचा समझने लगे। हाँ, जो पंडित जी के मन में सदानंद जी की जो छवि थी, उनके प्रति जो मान था, हाँ, उनका जो सम्मान करते थे, और अब इस अभी और बढ़ गया। वे यह न कह सके कि आप झूठ बोल रहे हो, उनमें यह हिम्मत न थी। वे चुपचाप माला फेरने लगे। फिर क्या हुआ कि वो उनसे अच्छे से बात भी न कर सके और सवाल भी न कर सके कि ये क्या हुआ। और उससे उसमें उनमें इतनी हिम्मत भी नहीं थी पंडित जी में। फिर वो उसका ये सब स्वीकार कर माँ चुपचाप वो माला फेरने लगे और अंदर ही अंदर वो सोचने लगे कि ये तो क्या हो गया ऐसे, मतलब अपने और सदानंद जी के रिलेशन के बारे में वो सोचने लगे। तो स्टूडेंट्स, ये चैप्टर यहाँ पे पूरा होता है। इस कहानी में से हमें अच्छी सी सीख मिलती है कि अगर हमें मदद करनी है, कोई व्यक्ति अगर ये, स्वाभि मतलब स्वाभिमानी व्यक्ति है, वो कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैला फैलाता, तो उसको कैसे मदद करनी चाहिए वो इस लेसन में बताया गया है। तो ये वीडियो यहाँ पे पूरा होता है। अस्तु।